नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर मंजू और इस वीडियो में बात करूंगी अगर बच्चों में diarrhea हो रहा है या डिसेंट्री हो रहा है तो इस केस में जो सबसे कॉमनली यूज़ होता है antibiotic combination syrup that is ofloxacin और मेट्रोनिडाजोल के कॉम्बिनेशन के बारे में। मार्केट में इस कॉम्बिनेशन का मेट्रोनिडाजोल और ओफ्लॉक्सासिन के कॉम्बिनेशन की मेडिसिन आपको इजीली मिल जाएगा, जैसे कि syrup O two M, syrup Oflomac M forte या तो सिरप Diof ds. नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे कि डिसेंट्री और diarrhea में डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है। तो डिसेंट्री के केस में बच्चों को दर्द होता है पेट में, स्टूल के साथ म्यूकस देखने को मिलता है, कभी कभी ब्लड भी देखने को मिलता है, बच्चों को पेट मरोड़ के दर्द होता है। लेकिन diarrhea के केस में ऐसा नहीं होता है, वो वाटरी फ्री फ्लोइंग diarrhea होता है जिसमें पेन भी नहीं होता है और म्यूकस या तो ब्लड भी नहीं देखने को मिलता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको रफली ये बताना चाहूँगी कि what are the causes of diarrhoea in case of the children, बच्चों में क्या क्या कारण है diarrhea होने का। तो आप ये जान लें कि जो बच्चों में सेवेंटी परसेंट सेवेंटी परसेंट जो कॉज होता है diarrhea होने का वो होता है वायरल कॉज, और सेवेंटी परसेंट में भी फोर्टी परसेंट होता है वो होता है रोटा वायरस के कारण। तो आप अपने बच्चों को, मैं advice करूंगी आप अपने बच्चों को रोटा वायरस का ओरल वैक्सीन ज़रूर दिलाएं ताकि जो वायरल कॉज है diarrhea का वो कम से कम ना हो, मिनिमाइज़ हो। वैसे जो थर्टी परसेंट जो कॉज होता है वो होता है बैक्टीरियल या प्रोटोजोअल कॉज होता है। तो इसके बारे में आपको डिटेल बताऊंगी। अगर बच्चों में diarrhea हो रहा है तो इस केस में हम लोग मान के चलते हैं कि ये वायरल कॉज हो सकता है, क्योंकि ज़्यादातर सेवेंटी परसेंट मैंने आपको बताया है कि इसका ओरिजिन होता है वायरल होता है। इस केस में हम लोग कोई भी एंटीबायोटिक शुरू नहीं करेंगे, ये अपने आप ठीक हो जाता है, ये खुद से ही वो सेल्फ लिमिटिंग है तो अपने आप ही ठीक हो जाता है। इसके लिए हम लोग को बस कुछ मेजर्स जो है उसको फॉलो करने हैं। ये मेजर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका किसी भी diarrhea डिसेंट्री में आपको ये करना ही करना है। पहला हम लोग को क्या करना है कि फ्लूइड रिप्लेसमेंट। बच्चों को अगर ज़्यादा diarrhea हो रहा है तो डिहाइड्रेशन हो सकता है। इस केस में उसको डिहाइड्रेशन से रोकने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा उसको पानी दें, Ors दें। बच्चा जितना चाहे Ors अगर पी रहा है तो आप उसको Ors ज़रूर दें। नेक्स्ट, बच्चों को आप सॉफ्ट, फैट फ्री और कैलोरी फ्री डाइट दें, जैसे कि राइस वाटर होता है, कुक्ड राइस वाटर हुआ, दाल का पानी हो जाता है, मैश्ड बनाना हो जाएगा, वो सब आप दें, कोकोनट वाटर दें। अगर आप बच्चों को ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं तो उसको आप कंटिन्यू रखें। टॉप वाटर, बाहर से अगर बच्चा कोई बॉटल का दूध पी रहा है तो उसको अभी नहीं दें। थर्डली जो मेजर फॉलो करने हैं वो है Zinc syrup. तो Zinc syrup बहुत ज़रूरी है बच्चों को देना अगर diarrhea हो रहा है तो। ये क्या करता है कि जो सीवियरिटी है diarrhea का उसको कम करता है, नियर फ्यूचर में अगर diarrhea होने का चांस होता है उसको कम करता है, ये ड्यूरेशन जो है diarrhea का उसको कम करता है। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि आप बच्चों को Zinc का सिरप दें। Zinc syrup मार्केट में ईजिली अवेलेबल है, Zinconia सिरप के नाम से या तो Zincris सिरप के नाम से।
ये क्या है, हर एक पाँच एम एल में ट्वेंटी एम जी Zinc होता है। पाँच एम एल जो हम लोग लेते हैं बच्चों को देने के लिए, उसमें ट्वेंटी एम जी सिरप होता है। तो इसका डोज मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर बच्चे का एज जो है सिक्स मंथ से कम है तो इस केस में हम लोग ten M G once a day for the next fourteen days देते हैं। अगर सिक्स मंथ से ज़्यादा है बच्चे का एज तो इस केस में हम लोग twenty M G once a day for the next fourteen days हम लोग देते हैं। तो ये इसका डोज है। नेक्स्ट जो मेजर फॉलो करेंगे वो है प्रोबायोटिक्स। तो हम लोग प्रोबायोटिक्स क्यों देंगे? तो इसका कारण ये है कि अगर बच्चों को पहले से किसी कारण से एंटीबायोटिक चल रहा है या तो किसी तरह का इन्फेक्शन हुआ हो, इसकी वजह से एंटीबायोटिक चल रहा है, तो इस एंटीबायोटिक चलने के कारण क्या होता है कि हमारा जो गुड बैक्टीरिया और बैड बैक्टीरिया का जो हम लोग का बैलेंस होता है हमारे फ्लोरा में वो डिस्टर्ब हो जाता है। गुड बैक्टीरिया जो होता है वो कम हो जाते हैं या तो मर जाते हैं और जो बैड बैक्टीरिया है उसका ओवर ग्रोथ होता है। तो इसके कारण से भी बहुत बार देखा गया है कि diarrhea होता है। तो अगर एंटीबायोटिक इंड्यूस्ड diarrhea हो रहा है तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे कि ऊपर से हम लोग गुड बैक्टीरिया उसको देते हैं, जैसे कि Lactobacillus, Bifidobacteria, तो ये गुड बैक्टीरिया। ये सब मेजर फॉलो करने के बाद भी देखा जा रहा है कि बच्चे का diarrhea कंट्रोल नहीं है, इसका जो फ्रिक्वेंसी है वो बढ़ते जा रहा है, चाहे वो जितना हम लोग चाह रहे हैं वो ऐसा कंट्रोल नहीं हो रहा है। तो इस केस में हम लोग सस्पेक्ट कर सकते हैं कि या तो ये बैक्टीरियल कॉज हो सकता है या तो प्रोटोजोअल कॉज होता है। कभी कभी देखा जाता है कि बच्चों को diarrhea हो रहा है, साथ में डिसेंट्री, पेट मरोड़ के दर्द हो रहा है, म्यूकस आ रहा है, ब्लड आ रहा है। स्टूल का हम लोग कल्चर करते हैं तो उसमें ओवा पैरासाइट सिस्ट आ रहा है, ज़्यादातर गियार्डिया का और एंटीमोबा हिस्टोलिटिका का, साथ में ऑकल्ट ब्लड जो टेस्ट होता है वो भी पॉजिटिव आ रहा है। तो इस केस में हम लोग मान के चलते हैं कि ये मिक्स्ड इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल कॉज भी हो सकता है और इसमें प्रोटोजोअल कॉज भी है, तो इसको हम लोग मिक्स्ड इन्फेक्शन कहते हैं। इस केस में जो सिरप है ओफ्लोक्सासिन और मेट्रोनिडाजोल का कॉम्बिनेशन है, बहुत ही इफेक्टिव काम करता है। नेक्स्ट हम लोग ये बताएंगे कि ओफ्लोक्सासिन कैसे काम करता है, कहाँ काम करता है और मेट्रोनिडाजोल जो है वो कहाँ काम करता है। तो ओफ्लोक्सासिन है वो जनरली ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया पे कॉज करता है, एक्ट करता है, उसको मारता है। फॉर एग्जाम्पल सिगेला, साल्मोनेला और ई कोलाई, इस पर बहुत ही अच्छा ये काम करता है, इसको मारने में चाहे इसको कम करने में। और साथ में कभी कभी इसका जो इफ़ेक्ट है वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया पे भी देखा गया है। मेट्रोनिडाजोल जो है वो एनारोबिक बैक्टीरिया पे अच्छा काम करता है, साथ में प्रोटोजोआ, पैरासिटिक पे भी काम करता है, फॉर एग्जांपल गियार्डिया, एंटेमीबा हिस्टोलिटिका, इस पे ये बहुत अच्छा काम करता है। तो ये हम लोग मिक्स्ड इन्फेक्शन होता है बैक्टीरियल प्रोटोजोआ का, इस केस में हम लोग इसको प्रिस्क्राइब करते हैं इस कॉम्बिनेशन को। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो साइड इफ़ेक्ट्स में जो ओफ्लोक्सासिन है इसका साइड इफ़ेक्ट थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, तो आप जब भी आप इसको दें तो प्लीज़ आप डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें। तो इसमें क्या करता है कि टेंडनाइटिस करता है, बच्चों में जो टेंडन है उसमें स्वेलिंग करेगा, टेंडन का रप्चर कर सकता है, जॉइंट पेन हो सकता है। तो करते हैं मेट्रोनिडाजोल का साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो मेट्रोनिडाजोल का साइड इफ़ेक्ट है नोजिया, वॉमिटिंग होता है, मेटालिक टेस्ट होता है, लॉस ऑफ एपेटाइट होता है। तो ये इसके कुछ साइड। हम लोग बात करेंगे डोज के बारे में, मेट्रोनिडाजोल और ओफ्लॉक्सासिन के डोज के बारे में। तो ओफ्लॉक्सासिन का जो डोज होता है वो है fifteen M G per K G per day. Second है मेट्रोनिडाजोल, तो उसका है डोज होता है thirty M G per K G per day. तो जो कॉम्बिनेशन का जो सिरप है, जैसे कि Oflomac m forte syrup जो है, उसमें जो कॉम्बिनेशन जो है तो उसमें ओफ्लॉक्सासिन हंड्रेड है, उसको कैलकुलेट करके टू हंड्रेड जो है मेट्रोनिडाजोल है। तो हम लोग को सिर्फ ओफ्लॉक्सासिन को कैलकुलेट करना होगा, बाकी मेट्रोनिडाजोल जो है वो अपने आप कैलकुलेट हो जाएगा। इसके लिए हम लोग को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फॉर एग्जांपल, जैसा कि मैंने बताया था कि ओफ्लॉक्सासिन का जो डोज़ है वो है fifteen M G per K G per day. अगर बच्चा का एज ट्वेंटी के जी का है तो हम लोग उसको फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो वो आएगा थ्री हंड्रेड। तो थ्री हंड्रेड में फिर हम लोग डेढ़ सौ सुबह और डेढ़ सौ शाम हम लोग डिवाइडेड डोज में देते हैं। तो और Oflomac m forte में मैंने आपको जैसा बताया है कि हंड्रेड है ओफ्लॉक्सासिन और टू हंड्रेड है मेट्रोनिडाजोल। तो इस केस में आपको सुबह seven point five M L और शाम को seven point five M L बच्चों को for the next five days देना है। लास्ट में कुछ पॉइंट मैं शेयर करना चाहूँगी पेरेंट्स के लिए, गार्जियन के लिए कि क्या क्या है वार्निंग साइंस। अगर बच्चे में diarrhea हो रहा है तो क्या है वार्निंग साइंस, मीन्स कि आपका बच्चों को एडमिट कराएंगे हॉस्पिटल जल्द से जल्द। पहला है कि अगर बच्चे का जो diarrhea का जो फ्रिक्वेंसी है वो कम नहीं हो रहा है, रुक नहीं रहा है। दूसरा है कि बच्चे का जो आँख है वो शनकिन है, धंस गया है, देखा जा रहा है कि स्किन का जो इलास्टिसिटी है, जो इलास्टिसिटी है वो ख़त्म हो गया है। बच्चे कैसे हम लोग खींचेंगे इसका स्किन को तो रिवर्स बैक नहीं जाता है, वैसे ही सिकुड़ा रहता है। तो it's a warning sign. उसके साथ साथ अगर बच्चा रेस्टलेस है, बच्चा को बेचैनी हो रहा है, या तो बच्चा लिथार्जिक है, या बच्चा एकदम दूध नहीं पी रहा, कुछ भी खा नहीं रहा है, तो it's a warning sign. आप जल्दी से जल्दी बच्चे को हॉस्पिटलाइज करें। Thank you so much, have a nice day.